दोस्तों इस पिक्चर को ध्यान से देखिया तो जब आपने इस पिक्चर को देखा होगा तो आपने एक चीज नोटिस की होगी वर्ल्ड के most of the desert वो continents की western side में क्यों है वेल बताता हूँ इसकी तीन मुख्य कारण है पहला सबसे बड़ा कारण यह है कि यह जो major आपकी deserts पाई जाते हैं सब tropical high pressure belt के region में जहाँ पे जो ठंडी हवा है वो descend करती है और वहाँ पे moisture की कमी होने के कारण यहाँ पे बारिश नहीं होती है दूसरा मुख्य कारण जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे eastern side से जो हवाय चलती है जो trade winds कहलाती है वो major बारिश जो है eastern section में कर देती है लेकिन जैसे ही वो center में वेस्ट साइबे पहुंसती हमका सारा moisture use out हो जाता है जिस वज़े से western section में आपको desert मिलेंगे और तीसरा सबसे बड़ा कारण है यहाँ पे flow करने वाले cold ocean current जो की लाते हैं desiccating effect सारा का सारा moisture वो खीच लेते हैं जिसके कारण यहाँ पे बारिश बिल्कुल कम और नियुनितम होती है तो अगर ऐसे interesting videos आपको बसंद आए तो जोरू मुझे comment section में बताएं और follow करना ना भूले